हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। आपकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी और आपकी स्टडी को और अच्छा करने के लिए हम लेकर आए आपके लिए एक बहुत ही एक अच्छी स्टोरी। और ये स्टोरी ऐसे ही नहीं है, इसके आपके मार्क्स मिलेंगे और ये आपके इंग्लिश बुक की चैप्टर 25 की स्टोरी है। ये स्टोरी कुछ इस तरीके से है कि एक लड़की है जिसका नाम है सुलेखा। जब वो दस वर्ष दस महीने की थी तो चारपाई से गिर गई थी, जिसके ब्रेन में थोड़ा सा चोट लग गया था। तो आप समझ सकते हैं कि ब्रेन में चोट लगने की वजह से उसका माइंड कैसा होगा। और जब वो दो वर्ष की हुई तो उसको चेचक हो गया। चेचक होने की वजह से शरीर पे बहुत सारे दाने दाने या कुछ इस तरह से हो गए, जिसकी वजह से वो कुरूप दिखती थी। उनके पिता नंबरदार थे और उनके पिता जो थे उनकी ये चौथी लड़की थी, यानी तीन लड़कियों के बाद चौथी लड़की ये थी। गांव में एक बार ये प्रोग्राम होता है जिसमें तहसीलदार साहब आते हैं, यानी तहसीलदार मतलब जो गांव के दरोगा टाइप के होते हैं वो आते हैं और वो जो है बोलते हैं उसके पिता को कि आप राम रामपाल या रामलाल उसका नाम है, है ना, एक बार आ, रामलाल उसका नाम है, तो रामलाल को बोलते हैं कि आप अपनी बेटी को जो स्कूल का ओपनिंग हो रहा है उसमें आप भेजिए। तो उस स्कूल, गांव के स्कूल में उसको भेजा जाता है। जब उस गांव के स्कूल में भेजा जाता है तो जो प्रधानाध्यापिका होती है, प्रिंसिपल जो होती है लेडी, उसके हवाले उसके फादर उसको कर देते हैं। जब उसके हवाले उसको कर देते हैं, कहते हैं मैडम आप इसका ध्यान रखो, जो भी आप इसको पढ़ाओगे जैसे भी करोगे। तो जब वो पढ़ने के लिए लड़की जाती है तो जो प्रिंसिपल है वो जो है पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है। वो हकलाती है, सही से जवाब भी नहीं दे पाती है और जो है उसका नाम जो है ना बताने की वजह से उसकी टीचर उसे बोलती कितनी भोली है, और उसका एक नाम बढ़ जाता है भोली। तो ओरिजिनल नाम है सुलेखा, लेकिन उसको हम लोग निक नेम बोलेंगे भोली। तो उसी के हिसाब से चीज़ें यहाँ पर चल रही है। यहाँ पर बाल विद्यालय खुला था गांव में, तो उसी के अकॉर्डिंग है Bholi is the nick name of a girl name Sulekha. She was the fourth daughter of village Nambardar Ramlal. Ramlal's other daughters were healthy and beautiful. बाकी तीन लड़कियां काफ़ी सुंदर थी, ब्यूटीफुल थी, but Bholi was ugly and stammer also. मतलब शर्माती भी थी, हकलाती भी थी। When she was only 10 months old, she fell down from the on the cot. एक चारपाई से गिर गई थी, केवल 10 महीने की थी। तो this had damaged some part of her brain, जिससे उसके ब्रेन में कुछ पार्ट डैमेज हो गया। Since her childhood everyone called her Bholi. बचपन में सब उसे भोली ही कहते थे। The simply simpleton, इतनी सिंप्लिसिटी की वजह से at the age of 2 she had an attack of smallpox. It disfigured her entire body. क्योंकि उसकी चिकन पॉक्स हो गया, इसकी वजह से बॉडी डिस क्या हो गया वहाँ पर, डिसफिगर हो गया। Later a primary school was open in the village. गांव में प्राइमरी स्कूल ओपन होता है। The tehsildar came to perform the opening ceremony of the school. He asked Ramlal to send his daughter to school. Ramlal uh, Reluctantly sent Bholi to the school. The headmaster took her to one of the classroom and seated her in the classroom. The teacher looked at her with smiling eyes and asked her name. Teacher उसका नाम पूछती है। She tried to speak but could not. वो नहीं बता पाती है। The teacher called her Bholi. Teacher ने उसे भोली कहा। Her voice was very soft and soothing. She had never been treated so kindly. कभी भी उसे, अ, इस तरह से पेश नहीं किया, उसके साथ व्यवहार हुआ। She was deeply moved. तो ये कहता है कि अर्थात वो बहुत प्रभावित हुई। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर है, सेक्शन 1 में है, फिर सेक्शन 2 में सारांश लिखा है। यहाँ पर टीचर ने उसका नाम पूछा, उसका सारी चीज़ें बताई, उसके हिसाब से यहाँ पर ये चीज़ें दिया गया है। सारांश में अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ तो जो टीचर थी अध्यापिका ने उसे पुनः उसे नाम लेके पुकारा भोली, झिझकी, परंतु अंत में उसने भोली कहा और चैन की सांस ली। बोले क्या नाम है? भोली, है ना। तो यह उसकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। जैसे मुझे याद है जब मैं छोटा था तो बोले उत्तर लिखो, मैंने कहा मैडम कौन सा उत्तर लिखना है, ये दक उत्तर पूरा पश्चिम वाला उत्तर, क्योंकि हमें मालूम ही नहीं था कि उत्तर क्या होता है, किसी भी सवाल का वो उत्तर लिखना होता आंसर। यह उसकी बड़ी उपलब्धि थी। अध्यापिका ने उसे शाबाशी देते हुए उसकी प्रशंसा की। उसने भोली से कहा कि वह अपने मन से भय को पूरी तरह निकाल दे और वह भी औरों की तरह जो है निडर होकर निर्भयपूर्वक बोलने की योग्य हो जाएगी। कुछ समय पश्चात भोली का विवाह बिशंबर नामक धनी मानी व्यक्ति से होना तय हो गया। मतलब जब बड़ी हुई तो बिशंबर नाम के व्यक्ति काफ़ी धनी व्यक्ति था। वह भोली से उम्र में बड़ा था और टांग से लंगड़ाता भी था, जिससे शादी हुई। उम्र में बड़ा और टांग से लंगड़ाता था। निश्चित दिन पर कार्यक्रमानुसार बारात आ गई। विशंबर हवन कुंड के समीप बैठा हुआ था, मतलब जो दूल्हा है वो बैठा हुआ था। भोली को भी वहां पर लाया गया। विशंबर जब उसे जयमाला पहनाने वाला था तो समीप खड़ी महिला ने उसका घूंघट सरका दिया। किसका? भोली का। उसके चेहरे पर चेचक के निशान देख लिए। अब उसने रामलाल से कहा कि यदि वह भोली का विवाह उसे करना चाहता है तो उसके बदले में उसको पाँच हजार रुपये देने होंगे। उस टाइम पे पाँच हजार की भी कीमत पचास हजार जैसी होती थी। रामलाल ने हर प्रकार से मिन्नत खुशामद की, परंतु वह तैयार नहीं हुआ। अंत में रामलाल बिशंबर को देने के लिए रुपयों का प्रबंध कर लाया। किसी से मांग लिया होगा, प्रबंध हो गया होगा। किंतु जैसे ही विशंबर ने भोली के गले में बरमाला डालने के लिए आगे हाथ बढ़ाया, भोली ने बरमाला ली और अग्नि कुंड के हवाले कर दी, फेंक दिया आग में। भोली ने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा कि वह ऐसे कठोर, लालची और कायर व्यक्ति से कदापि विवाह नहीं करेगी। परंतु वहां उपस्थित सब लोगों ने कहा कि एक निर्लज लड़की, आप जानते हैं हमारे सोसाइटी में अगर लड़की कुछ आवाज़ उठाती है तो वहां पर लड़की को ही गलत कहा जाता है। लेकिन उसकी जो अध्यापिका थी, जो टीचर जो थी, उसने उसकी प्रशंसा की और अध्यापिका को इस कृत्य पर, इस एक्टिविटी पर, इस एक्शन पर काफ़ी प्राउड फील हुआ। तो ये थी आपकी कंप्लीट स्टोरी जिसको मैंने जो है 6 मिनट्स में कंप्लीट किया। इसके अलावा कुछ इसके वर्ड मीनिंग है जिनके वर्ड मीनिंग आप कंप्लीट करेंगे। हिंदी में भी यहाँ लिखा हुआ है हर चीज़ का एक्सपेक्टेशन, सिंपलिटन, डैमेज, सारी चीज़ें लिखा हुआ है, इसको आप कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर कई सारे वर्ड मीनिंग है। देखिए वर्ड मीनिंग कंप्लीट करना इसलिए आपको जरूरी है क्योंकि इन वर्ड मीनिंग की हेल्प से ही आप इनके आंसर लिख पाएंगे। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ एक कॉपी आपकी वर्ड मीनिंग की होनी चाहिए, इससे आपका, आपका इंग्लिश का भी नॉलेज बढ़ेगा, साथ में आप किसी भी चैप्टर से रिलेटेड वर्ड मीनिंग की हेल्प से आंसर बना बना के लिख सकते हैं यदि आपकी स्टोरी पढ़ी हुई है तो। देखिए ये तो केवल एक डेमो वीडियोज है, अगर आप पूरा सिलेबस हमारा कंप्लीट परचेज करना चाहते हैं तो बहुत ही एक अफोर्डेबल फ़ी है, एक मोबाइल रिचार्ज जैसा। आप हमारे WhatsApp नंबर 9643480201 पर Contact करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और कैसे परचेज करना है, क्या कुछ क्राइटेरिया होगा, कैसे आप इस फ़ी को सबमिट करेंगे और किस तरह से सारे कंटेंट आपको मिलेंगे, ये सारी जानकारी वहाँ पर आपको मिलेगी। और निश्चिंत रहिए, इसमें स्टोरी बुक के साथ साथ कई सारे तरीके मॉडल है, ग्रामर का एक अलग ही वीडियो सेक्शंस लेक्चर बना हुआ है, 3 घंटे में मैंने पूरी बुक की स्टोरी एक बार में निचोड़ दिया है। और बाकी हर एक चैप्टर का एक एक पार्टिकुलर 10 मिनट से लेके आधे घंटे के बीच का वीडियो है जिसमें, आ, उसमें उसकी कहानी फिर से बताई गई है, उसके क्वेश्चन आंसर को बताया गया है, ताकि इतना आपको करवाया गया है कि टोटल लगभग लगभग 20 घंटे के, आ, कंप्लीट बीस ट्वेंटी आवर्स के कंप्लीट में आप कंप्लीट जो है पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेते हैं इंग्लिश केवल 20 घंटे में। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी बच्चे एग्जाम देने वाले होंगे और जिनका इंग्लिश में, आ, सब्जेक्ट होगा इंग्लिश उनका, वो आप 500 केवल खर्च करके टेंशन फ्री हो सकते हैं। इंटेक्स्ट क्वेश्चन 1 की बात करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला सवाल है व्हाट इंसिडेंट, यहाँ पर सबसे पहला सवाल यहाँ पर आपसे पूछा गया है what incident made Bholi a backward child. ऐसी क्या चीजें हैं जो भोली को एक बैकवर्ड चाइल्ड बना देती है। देखिए when Bholi was 10 months old, केवल वो 10 साल की थी, एक घटना उसके इंसिडेंट उसके साथ हुआ। She fell off her cot of the cot on her head, sir के बल गिरी। As a result some parts of her brain got damage, this made Bholi a backward child, जिससे कि बच्चा की तरफ पिछड़ा हो गया वो। सेकंड है at what age did Bholi have attack of small pox, किस एज में उसको स्मॉल पॉक्स अटैक किया। What was its effect on her looks, और उसके फेस पे, उसके चेहरे पे इसका क्या इफेक्ट हुआ। देखिए at the age of 2 years Bholi had an attack of smallpox because of this disease her entire body was spoiled with deep black pock marks forever. हमेशा के लिए काले गड्ढे धब्बे उसके चेहरे पर रह गए। क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ पर why did Bholi talk very little, give 2 reason. आखिर भोली इतना धीरे धीरे क्यों बोलती थी, इसके 2 कारण लिखिए। आंसर यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, यहाँ पर आंसर मैं पढ़ के आपको बता देता हूँ। दिस क्वेश्चन आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है कि as a result of her sickness Bholi learn to speak after the age of 5।
सिकनेस, कमजोरी की वजह से पाँच साल की उम्र के बाद से उसने बोलना बोला, but still she had a tendency to stammer, हकलाती थी वो। व्हेन शी टॉक्ड, जब वो बात करती थी। Other children made fun of her and mimicked her, जैसे बोलते हैं मैं, मैं, मैं यहाँ पे जाऊँगी, तो इस तरीके से उसको चिढ़ाते थे। So she talked very little, वो बहुत ही कम बात करती थी। देखिए अगर आप इंग्लिश का कोर्स हमारे यहाँ से परचेज करेंगे तो आपको कोई बुक लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई गाइड लेने की ज़रूरत नहीं है, एवरीथिंग मैं प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। तो अगर आप नॉर्मल गाइड भी लेते हैं तो वहाँ भी आपके तीन चार सौ के रेंज में आता है, तो आप उसकी जगह पर यहाँ लेंगे, कंप्लीट मिलेगा, ढंग का मिलेगा, नंबर अच्छा लाएँगे। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। What kind of farmer Ramlal was, किस तरह किसान था Ramlal, and what was his worry about Bholi, और भोली को लेकर उसके मन में क्या चिंताएँ रहती थी। देखिए रामलाल एक प्रोस्पेरस फार्मर था, जैसे सब होते हैं, had ample to eat and drink, जैसे नॉर्मल खाने पीने वाला। Ramlal was worried as Bholi didn't have good look and health like, uh, uh, other sisters and she was not intelligent, वो इंटेलिजेंट भी नहीं थी, राइट। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यहाँ पर, why did the tehsildar ask Ramlal to send his daughters to school, give two reasons. आखिर तहसीलदार क्यों कहता है रामलाल को कि आप अपनी बच्ची को स्कूल में दाखिला करवाइए। देखिए as Ramlal was representative of the government in the village. देखिए रामलाल के एक तरह से क्या हुआ, सरकार, तहसीलदार मतलब सरकार इस तरह से वो बोल रही है ना, the tehsildar asked him to send the daughter to school, he could also send example of villagers, ताकि एक गाँव वालों को भी एक उदाहरण दे सके। If he send his daughters to the newly open primary school in the village, यदि वह नए गाँव में भेजता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, why Ramlal wife disagreed when he, uh, consulted her for sending Bholi to a school. उसकी वाइफ क्यों डिसएग्री करती है, उसकी बातों से सहमत नहीं होती जब वो ये कहता है कि मैं अपनी लड़की को नहीं भोली को स्कूल भेजेंगे। देखिए रामलाल वाइफ वाज स्केर्ड, काफ़ी डरी हुई है, nobody would marry with her daughter, कोई से शादी नहीं करेगा, if he send them school, वो स्कूल भेजेगी, तो इस बात को लेकर उसके मन में डर है। क्वेश्चन नंबर सेवन की हम लोग बात करते हैं यहाँ पे। What about question number seven, how finally Ramlal wife agree to send Bholi to school. किस तरीके से उसकी वाइफ मान जाती कि ठीक है बस स्कूल उसको भेजेंगे। So Ramlal wife knew that Bholi had lack of beauty as well as brain. Bholi के पास सुंदरता और दिमाग दोनों की ही कमी है, लैक एल ए सी के, लैक ऑफ मिल्क दूध की कमी, लैक ऑफ सीट सीट की कमी, लैक ऑफ वैकेंसी वैकेंसी की कमी, लैक लगा देंगे कमी के वर्ड कर, लैक ऑफ लगाइए आगे वर्ड जोड़ दीजिए, ग्रामर का हो गया यहाँ पर। So this fear that no one would marry Bholi, कोई इससे शादी नहीं करेगा। She agree to send her to a school so that her teachers might take points pains, क्या लिखा, pains to improve Bholi standard, ताकि टीचर जो है कुछ उसके दर्द को, उसके और चीज़ों को बेहतर कर सकें।
क्वेश्चन नंबर एट यहाँ क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर हम आते हैं, यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन नंबर एट है। ये कहता है why Bholi felt frightened at the idea of being taken to school, give reason. आखिर क्यों एक भोली के स्कूल जाने के डिसीजन पर इस तरह के डिसीजन आ रहे थे। देखिए भोली फेल्ट फ्राइटेंड बिकॉज वो काफ़ी डरी हुई महसूस कर रही थी। She had never been out of her home, कभी घर से बाहर निकली ही नहीं थी। And she didn't have any idea what a school was like, उसका कोई आइडिया स्कूल होता क्या है। She was unwilling to go to school, ना इच्छा होती उसकी जाते हुए, because she fears that she would be turned out of her home like her cow. उसे, अ, जैसे गाय को बाहर भेज देते हैं ना, तो वैसे इसको भेज दिया जाएगा, उसके मन में ये डर था एक तरह से। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर क्या कहता है, ये क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, this is your question number nine. और ये क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ कहता है कि new clothes had never been made for Bholi, नए कपड़े कभी भोली के लिए नहीं बने थे। The old dresses of her sisters were passed on to her, पुराने कपड़े ही ट्रांसफर होकर उसके पास पहुंचते थे। What light does this statement reflect about her parents behaviour, क्या ये शो करता है पेरेंट्स के बिहेवियर को। देखिए Bholi's parents had discriminatory attitude towards her, सही नहीं था, डिस्क्रिमिनेटरी गलत व्यवहार था यहाँ पर। He needs, her needs and emotions were never given any consideration, कभी उसके इमोशंस के इसकी ज़रूरत को उस तरह से नहीं लिया गया। It shows her parents always neglect her, ये, ये दिखाता है कि उसके पेरेंट्स हमेशा उसे नेग्लेक्ट करते थे, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। आ, अगला क्वेश्चन की हम बात करते हैं यहाँ पर, इन्फ्लुएंशियल क्वेश्चन है यहाँ पे, जिसमें सबसे पहला सवाल है यहाँ पर, ये कहता है यहाँ पे, आ, pick up the relevant facts from the unit which suggest that the society was against girl education. कुछ फैक्ट यहाँ पर ऐसे बताइए, कुछ रिलेवेंट फैक्ट जिससे कि लगे सोसाइटी गर्ल्स एजुकेशन के अगेंस्ट। देखिए पूरी सोसाइटी तो नहीं है, आज काफ़ी ज़माना बदल गया, लेकिन आज भी सोच है। घर में दस साल की लड़की है और अगर मान के चलिए कि बारह साल का भी लड़का है, तो एक गिलास पानी अगर पीना होगा तो लड़की ला कर देगी, घर में सारे काम लड़की करेगी। अच्छा, ये माइंडसेट गलत भी उतना नहीं है, है ना, अगर लड़की को आगे बढ़ने दिया जाता है तो। मैं तो कहता हूँ लड़कों को भी ये सब करवाना चाहिए। मैं कारण बताता हूँ इसके पीछे, समझना पॉइंट को। अगर लड़की को मौका मिलेगा पढ़ाई लिखाई करने का तो ऑलरेडी वो बिजी रहेगी, उसके पास टाइम नहीं घर का खाना करने का, काम करने का, ठीक है, ये तो अपनी जगह है। बट कभी ऐसा हुआ चलो उसको सीखना भी जरूरी है, क्योंकि चलिए हर किसी खाना ना एक जिम्मेदारी घर की होती है, वो वहाँ तक तो ठीक है पार्ट टाइम की तरह, लेकिन फुल टाइम की तरह पढ़ाई लिखाई छोड़ छाड़ के पूरा घर का काम कराना ये गलत है।
ठीक। दूसरा, लड़कों को भी क्यों देना चाहिए, क्योंकि खाना बनाना, ये घर की चीज़ों को संभालना, ये भी एक कला है। तो आगे हमें जीवन में इसका इस्तेमाल करना है। तो लड़का हो या लड़की, मैं खुद जब, अ, टेंथ के बाद आगे बाहर पढ़ाई करने गया तो मुझे खाना बनाना आता नहीं था, क्योंकि अभी ऐसा ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। तो ये जो चीज़ें, रोटी बनाई तो पापड़ बन गया, खिचड़ी बनाई तो सूख गया, <laughs> तो सब्जी बनाई तो सारा मसाला नीचे और ऊपर पानी ही पानी, कच्चा सब्जी, ये चीज़ें होती हैं। अब देखिए, मैं बहुत अच्छा खाना बना लेता हूँ, फटाफट रोटी बना लेता हूँ, गोल गोल बढ़िया एकदम उसे फुलके की तरह अच्छी सब्जी बना लेता हूँ, एवरीथिंग। तो ये चीज़ें सबको आनी चाहिए, बट केवल आप किसी एक को पढ़ाई लिखाई छोड़ाकर एजुकेशन को बर्बाद करके आप इस तरह की चीज़ें लाते हैं तो गलत है, जिसके एक क्राइम की तरह हो जाता है, डिस्क्रिमिनेट हो जाता है ये। So when tehsildar asks Ramlal to send his daughters to a school, जब तहसीलदार उसको, आ, बोलते हैं कि आप अपनी बेटी को स्कूल भेजिए, तो उस टाइम पे क्या होता है, Ramlal his wife didn't want because they thought if would be made trouble for their daughter's marriage. ऐसा करने से उनके लड़की की शादी में दिक्कत होगा। सोचिए पहले क्या सोचती है यहाँ पर कि पढ़ी लिखी लड़की होगी तो शादी नहीं होगी, क्योंकि लड़के लोग उतने पढ़े लिखे नहीं होते तो हम पढ़ी लिखी लड़की शादी नहीं करेंगे, और अब पढ़ी लिखी लड़की चाहिए है। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, pick up two examples from the unit that suggest discriminatory behaviour of Bholi's parents. दो पॉइंट बताइए जैसे कि भोली के पेरेंट्स का डिस्क्रिमिनेटिव बिहेवियर सामने आता है। देखिए, Bholi was neglected and treated as a second grade member in the family. ऐसा लगता है कि सेकंड ग्रेड की मेंबर है घर में, बिल्कुल दूसरी तरह की है। Bholi's parents had discriminatory attitude towards her. Bholi के पेरेंट्स का व्यवहार भी उनके लिए ऐसा था। They ignore her and needs, उसके ज़रूरतों को, उसके पुराने चीज़ों को इग्नोर करते थे और हमेशा पुराने कपड़े ही उसको मिलते थे जो उसको सिस्टर को देते हैं। तो अगेन लाइन बोलता हूँ, they ignore her needs and she always got old things of her sister. At the time of her marriage they choose the old widow for the her. देखिए शादी के टाइम में भी एक ऐसे शादीशुदा लड़के को ढूंढा है ना, विडो ही कह सकते हैं जिसकी पत्नी मर गई हो, और लंगड़ाता था और उससे उम्र में भी बड़ा था। क्या ये सही था उसके लिए? सांवली है, काली है या जो भी है, कम से कम उसके एज का तो आप देखिए, मेहनत कीजिए, ढंग से देखिए। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं आपके घर में भी, किसी घर में भी बहन हो सकती है, बेटी हो सकती है। तो क्या इसका मतलब ये है कि उसके अंदर कुछ एबिलिटी कम है या किसी वजह से सांवली है तो क्या जैसे जैसे लड़के शादी कर दोगे? तो मजाक हो रहा है ये। क्या उसकी लाइफ नहीं है? लड़कों की लाइफ होती है, लड़कियों की लाइफ नहीं होती है। काफ़ी सारी चीज़ें आप सोचेंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। गोइंग टू अ स्कूल, स्कूल जाते हुए was turning point in the Bholi's life. Bholi के लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आता है। Elaborate the statement with examples from the story. इस स्टेटमेंट को एलेबरेट कीजिए, अ, स्टोरी के हिसाब से। देखिए, Bholi's teacher made her bold, self respecting and virtuous girl. Bholi के टीचर ने उसे कैसा बना दिया? बोल्ड। बोल्ड मतलब ये नहीं कि खाली बोलते बोल्ड है, हम अपनी मर्जी से कुछ भी पहनेगा, नहीं। बोल्ड का मतलब पर्सनालिटी में बोल्डनेस लाना, खुद के अंदर कॉन्फिडेंस लाना, सेल्फ रिस्पेक्ट, खुद की इज्जत करना। सबसे पहले खुद अपने आप को इज्जत कीजिए आप। अगर आप भी मानते हैं अपने आप को कि आप कुरूप हैं, आप काले दिखते हैं, आप सही नहीं दिखते हैं, आप हैंडसम नहीं हैं, लड़का या लड़की कोई भी हो, तो बाहर वाले क्या इज्जत करेंगे। एंड विट्रस गर्ल, यानी कि उसको एक बढ़िया लड़की बना दिया। When Bishambar bargain with her father, she took very bold decision. जब बिशंबर जिस लड़के से शादी हो रही थी, लड़का कहना गलत होगा, आदमी से, जिस आदमी से शादी हो रही थी, वो मना कर देता, बार्गेनिंग कर रहा था, मना कर दिया भोली ने। She said that she would not marry such a mean and greedy person. ऐसे मतलबी और लालची व्यक्ति से कभी वो शादी नहीं करेगी। इंटेक्स्ट क्वेश्चन 2 की हम लोग बात करते हैं। कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस, कुछ सेंटेंस इसको आपको कंप्लीट करना है। वैसे Bholi was taken to school by her father because, अब किसने कहा तहसीलदार वगैरह, इसको आप फिलअप करना, आप स्टोरी से ही है, ठीक है, ये आप कंप्लीट कर लेंगे। इसका आंसर लिखा है तहसीलदार वगैरह। देखिए आप यहाँ पर भी चाहे तो यहाँ वीडियो पॉज करके आप चाहो तो इन क्वेश्चंस को यहाँ पर लिख लो, ठीक है, और साथ में जो है आप चाहें तो इस आंसर्स को भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं या वीडियो पॉज कर सकते हैं, ठीक। आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे बी पार्ट में लिखा है फाइंड, अच्छा यहाँ पर भी आ, लिखा, लिखा था यहाँ पे, चलिए यहाँ आंसर में चल रहा था ये। Find words from the passage which have similar meaning. कुछ वर्ड्स ऐसे ढूंढिए जो सिमिलर मीनिंग है, जैसे sit on one's heel with knees bent up, frightened, attract, इसका कुछ सिमिलर मीनिंग बताइए। तो पहला का स्क्वाट हो गया, फ्राइटेंड का फियर लीडर मतलब डरा हुआ होना, अट्रैक्टेड का मतलब हो गया फैसिनेटेड हो गया यहाँ पर, उस चीज़ को जैसे फैसिनेटिंग बोलते हैं हम लोग, हम लोग है ना। पेड अटेंशन का मतलब होता है नोटिस करना। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ दीजिए। अच्छा यहाँ पर लिखा है here is the table of cause and effect of certain action in event, match them. Match करना है, एक तरफ कॉज दिया है यहाँ पर और एक तरफ जो है, एक तरफ जो है कॉज के साथ साथ देखिए इधर की साइड में कॉज है और इधर साइड इफेक्ट। इसको जैसे भोली वाज नर्वस, तो पहला का कौन सा हो जाएगा, the, the class girls were laughing at her. यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा, जैसे पहला का डी से मैच किया, भोली नर्वस थी क्योंकि मैच किया यहाँ पर, क्यों नर्वस थी यहाँ देखना होगा। तो एक एक करके पढ़ना है इसको और इधर की ओर मिलाना है। हालांकि आंसर भी दिख रहा है आपको, बट आप इसको मिला सकते हैं यहाँ पर। एंड इंटेक्स्ट क्वेश्चन 3 की हम लोग बात करते हैं यहाँ पे। तो इंटेक्स्ट क्वेश्चन 3 में यहाँ पर क्या कहता है, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। यस, कितना टाइम ले लिया मैंने आपका, तो मैंने आपका 20 मिनट ले लिया, राइट। तो ये लिखा state whether the statements given below true false. True false देखिएगा इसे पढ़ के, the village did not change at all, ये तो फॉल्स है ना, विलेज चेंज कैसे नहीं करना चाह रही थी। Ramlal wife was in hurry to marry off Bholi anyone, Ramlal की वाइफ बहुत जल्दी थी किसी से शादी करने के लिए, ये ट्रू है। तो इस तरह से आप पॉइंट पढ़ेंगे इसको, ये सारे आंसर भी लिखे हैं।
एंड क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं यहाँ पर, tick the right choice Bishambar had asked for. तो ये सारे कुछ पॉइंट्स है जो स्टोरी से रिलेटेड हैं, जिसको आप एक बार पढ़ेंगे तो फटाफट आप जवाब दे देंगे। मैं मेन मेन आपको समझाता हूँ यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फोर का आता है what changes come over the village in a few years, कुछ सालों में गांव में क्या बदलाव आया। तो देखिए गांव में बदलाव यही आया यहाँ पर, the few years time village become, तो कोई भी गांव शहर हो जाता है, टाउन हो जाता है, प्राइमरी स्कूल हाई स्कूल बन जाता है, cinema hall, cotton ginning mill, ये सारे वहाँ आ जाते हैं। और यहाँ पर मेल ट्रेन वगैरह सारे बंद हो जाते हैं और एक्सप्रेस वगैरह सारी चीज़ें आ जाती हैं। How was Bishambar a well to do break, आप बोल सकते हैं ना इसको कि भाई ब्रिज ग्रूम यहाँ पर बोल सकते हैं। तो Bishambar had a big shop, Bishambar के पास एक बड़ी दुकान थी, हाउस ऑफ his own, खुद का घर था और बहुत पैसे भी उसके बैंक में थे, इसलिए वो अमीर था। Why did Bholi's mother not consult Bholi for her marriage, जब भोली की शादी हो रही थी तो भोली की माँ क्यों भोली से कंसल्ट नहीं की, अपना डिसीजन क्यों ले ली? क्योंकि mother's Bholi regarded Bholi as a senseless, उसे लगता था कि भोली डम्ब है, एक, एक, एक सीधी गाय की तरह है, एक सेंसलेस है, एक अपना सेंस नहीं है। She felt Bholi did not have enough courage to either refuse और रिवोल्ट, उसके पास कोई मना करने के लिए या रिवोल्ट करने के लिए कुछ ऐसा कोई कारण नहीं उसके पास है। तो यहाँ पर लिखा है what condition is Bishambar lay down to marry Bholi in why, ये सारी चीज़ें आप सवाल यहाँ पर आप पढ़ेंगे आपको सब समझ में आ जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन है find words from the passage which mean the same as under, जो मेन मेन चीज जैसे अब गुड ओमेन तो लिखा ऑस्पिशियस, जेलस मतलब एनवेयस, ये सारे वर्ड मीनिंग हमेशा आपको ध्यान रखने पड़ेंगे कि जो आपके सेम मीनिंग इसको देता है, ये जरूर आप ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर इलेवन है given below are the events in a jumble form, rewrite them in order as they occur in the story. तो उसको आप रिराइट कीजिए यहाँ पर, तो राइट सीक्वेंस में आपको करना है। करना क्या है मैं बताता हूँ, इसमें क्या करना क्या है, छोटा करके बताता हूँ मैं आपको। इसमें देखिए करना क्या है, जैसे इसमें जो है लिखा है A B C D E F G इस तरह से लिखा हुआ है, इसको अरेंज कीजिए, पहले कौन आएगा बाद कौन आएगा। जैसे पहले जी आएगा, a great transformation had taken over the village, उसके बाद ई आएगा, Bishambar was considered a well to do bridegroom for Bholi. इसको जो है आप सेट करेंगे तो एक सीक्वेंस में आ जाएगा, ऐसा जंबल की तरह है। और बाकी जो है ये ग्रामर फॉर्म में describe the words, adjective, read, ये ग्रामर के फॉर्म में यहाँ पर है। तो ग्रामर फॉर्मेट में जो है मैं ऑलरेडी सब कुछ बता चुका हूँ यहाँ पर, जैसे एडजेक्टिव वगैरह, ये सारा ग्रामर का स्पेशल मेरा वीडियो, एडजेक्टिव का, नाउन का, प्रोनाउन का, वर्ब का, एवरीथिंग इज ओके। ऑलरेडी इस पर बहुत सारे वीडियोज मैंने बना रखे हैं, उसको आप देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। ये कुछ आपके अदर important questions हैं जो बिल्कुल इसी के जैसे हैं, लेकिन आपको पढ़ना जरूर चाहिए। मैं आपको बहुत टाइम नहीं लूँगा, ऑलरेडी तेईस मिनट हो चुका है यहाँ पे, तो इनको आप पढ़ेंगे यहाँ पर। ये सारे ऐसे सवाल होते हैं जिनको आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। मैं बड़ा कर देता हूँ यहाँ पे ताकि क्लियर आपको दिख सके, और साथ में जो है आप इनको वीडियो पॉज कर कम से कम पढ़ सकें इनके आंसर्स को। तो इस तरीके से मैं आपको केवल इस तरह से धीरे धीरे करके स्क्रॉल कर देता हूँ ताकि आप इसको पढ़िए, ठीक है।
एंड, uh, सवाल जो है देखिए कई तरह से पूछा जा चुका है, लेकिन अगर आपको स्टोरी क्लियर होगी तो आप अपने हिसाब से लिख पाएंगे। और दूसरा वर्ड मीनिंग कंप्लीट होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो बड़े-बड़े सवाल हो, छोटा सवाल हो, कैसा भी सवाल हो, सारे सवालों के जवाब आप दे सकते हैं। तो इसी के साथ हम वीडियो को बाइंड अप करना चाहेंगे और उम्मीद करते हैं कि ये काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और आप इसमें आपने एंजॉय किया होगा इस स्टोरी में। तो ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ पूरे इंग्लिश को कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप WhatsApp पे कांटेक्ट करके जितनी जल्दी हो सके अपना सिलेबस परचेज कर सकते हैं और साथ में एंजॉय कर सकते हैं हमारे लेक्चर वीडियोज का, हमारे टीचिंग वे का, और हंसते हंसाते खेलते खिलाते एक इमोशंस के साथ में वहाँ पर जो है आपका सिलेबस कब कंप्लीट हो जाएगा वो पता भी नहीं चलेगा और आप 80% एंड एबव भी ले आएंगे। सो अगेन हमारी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ है, केवल इंग्लिश में ही नहीं बाकी सब्जेक्ट्स में भी आप अच्छा स्कोर सक-, कर सकते हैं। और आप चाहें तो कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे physics, chemistry, math and biology का आप लाइव बैच ज्वाइन कर सकते हैं। और आप आर्ट्स सब्जेक्ट में जैसे history, political science, economics, geography, Hindi, इनका आप सिलेबस परचेज कर सकते हैं। तो हमारी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ है, रहेगी। और केवल NIOS exam में नहीं, आप जीवन के हर एग्जाम में सफलता पाइए। एज ए टीचर हमारी हमारी जो आप आशीर्वाद कहिए, शुभकामना कहिए, जो वेस्ट जो भी कहिए, हमेशा मैं आपको दूंगा। तो थैंक यू सो मच आपके साथ ये समय आपने हमारे साथ इतना बिताया, इसके लिए वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर देना और देख लेना अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। Thank you.